दोस्तो आज हम आपको गलती से इंबेंड हुई चीस के बारे में बताएंगे जिसे देखकर आप आफचरे हो जाएंगे दोस्तो हम कभी न कभी पोटाटो चीप्स खाते हैं कि आप जानते हैं पोटाटो चीप्स गलती से इंबेंड हुआ था दरशल एक customer ने आलू के fries मंगाये थे लेकिं customer ने complaint किया कि आलू के fries बहुती कच्चे और मोटे मोटे है customer ने कहा सेव को आलू के fries बनाना नहीं आती सेव इस बात को दिल पर ले ली और सेव ने बदले बदले आलू काटे और उसे डी fry किया और उसमें नमक मिला दिया यह आलू के फ्राइस कास्टोमर के बहुत ज्यादा पसंद आये ऐसी हुई थी आलू की चिप्स की फ्राइ की इन्वेंशन नमबर चू तो मैगी का जो मसाला है उसे एक जूलियस मैगी नाम के आदमी ने बनाये थे पहली बार जब मैगी चाइना और अमेरिका में लांच हुआ था चाइना के लोगों को यह नॉर्मल लगी थी लेकिन युएस से के लोगों को रबर की बनी हुई चीज लगी थी क्यूंकि इसका टेक्स रबर जैसी है और लोगों को यह धीरे-धीरे पसंद आने लगे और लोग इसे खाने लगे और आज मैंगी कितनी फेमस है ये बात तो आप जानते ही होंगे पहली के लोग पीलो की जगे पर पत्थर की इस्तिमाल करते थे इसलिए कि कीडो मकड़े उनके कान पर ना जा सके मगर एक राजा के नौकर ने गलती से पत्थर के उपर कपड़ा रग दिया इससे राजा को राज में सोने में कोई तकलिप नहीं हुई और अच्छे निन आई और ऐसे ही हुई थी सौप पीलो की इन्वेंशन दोस्तो हमें तो आइस्क्रीम खाना बहुत पसंद है मगर आप जानकर ये अच्छेरी हो जाएंगे कि आइस्क्रीम एक बच्चे की गलती के बज़ा से इन्वेंट हुआ था एक बार एक बच्चे ने पानी और सोडा को मिला कर उसे फिना भूल गया और रात भर ऐसे ही पढ़े रहा और ठंड के बज़ा से बोच जम गया ये आइडिया एक आदमे को अच्छा लगा फिर उन्होंने अलग अलग फ्लेवर एट करके इसे बहुत अच्छा आइस्क्रीम बना दिया दोस्तो वीडियो पसने आए तो वीडियो को लाइक और ऐसे ही रोच चक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्रीब करना ना भूले और पास में बेल ऐकन को भी प्रेस कर ले ठैंक्स पर वाचिंग